Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो मैं आप सभी की खुशी दीदी आप सभी के लिए हाई एंड का जो राउंड टू है उसके लिए प्रोजेक्ट को लेकर डिस्कस करने आई हूँ। देखो I know थोड़ा सा लेट हो गया है, बट जैसे ही मुझे टाइम लगा मैं आप सभी के लिए ले आई। पहले तो मुझे ही नहीं पता था कि इसमें टू सेट्स डिवाइड किए हुए हैं, क्योंकि जिस बच्चे ने मेरे पास पीडीएफ भेजी थी उसका सेट बी था, तो मैंने सेट बी के लिए बना दिया था। इसीलिए अब मुझे पता चला है कि सेट ए भी है और बच्चों की बहुत डिमांड थी, तो मैंने आप सभी के राउंड टू के सेट ए के लिए प्रोजेक्ट्स लेकर आई हूँ और बताऊँगी डिटेल में कि आप किस किस तरीके से इनको बना सकते हो। और I think आप सभी ने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दें मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं रात के तकरीबन बारह बज चुके हैं और जब मैं बना रही हूँ, और अभी थोड़ी देर पहले हम आठ बजे लाइव भी आए थे और काफ़ी सारे बच्चे जुड़े भी थे SOSE yoneekians पर भी, तो उसमें मैंने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें भी दी हैं, बताई भी हैं, तो प्लीज़ उनको भी ज़रूर देख लेना। चाहे मैं ये नहीं बोल रही कि सिंपल देखो, अगर टाइम वेस्ट हो रहा है तो उसको स्पीड अप करके देख लो, बट देखो, क्योंकि उससे जो है आपको बहुत सारी चीज़ें जो है नॉलेज जो है गेन होगी, क्योंकि उसमें बहुत कुछ डिस्कस हुआ है राउंड टू को लेकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग। सबसे पहले मैं thank you करना चाहूँगी काव्या का। काव्या ने मुझे जो है ये दिया है, ये मेरा एक स्टूडेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो सेट ए है उसमें टोटल सिक्स प्रॉम्प्ट दिए हुए हैं आप सभी को, कोई भी एक जो है आपको उस पर प्रोजेक्ट बनाना है। तो सबसे पहले जो आपका प्रॉम्प्ट दिया हुआ है फर्स्ट, उसमें बोला हुआ है create a musical instrument using recycle material and write a description. आपको जो है कोई भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है उसे क्रिएट करना है रिसाइकल्ड मटेरियल से, या फिर वी कैन ऑल्सो से कि आपको जो है एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है उसे डिज़ाइन करना है यूजिंग वेस्ट मटेरियल, ठीक है। और उसके लिए आपको एक डिस्क्रिप्शन भी लिखना है। आपको टास्क दिया हुआ है, students are to upcycle material such as bottles, cans, wood to create a simple musical instruments, drum, wind instrument powered by electrical electronics components, motor, magnet, speakers etcetera. आप जो है अपने इंस्ट्रूमेंट को बॉटल्स के थ्रू या फिर कोई वेस्ट कैन है, कोई वुड है, वुडन है, उसके थ्रू बना सकते हो। और आप अपने म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट में लाइक ड्रम वगैरह बना सकते हो, ठीक है, कोई विंड इंस्ट्रूमेंट बना सकते हो जिसको आप जो है इलेक्ट्रिकल पावर के थ्रू चार्ज अप करके दिखा सकते हो। उसमें आप जो है मोटर्स का यूज़ कर सकते हो, मैग्नेट्स का यूज़ कर सकते हो और ऑल्सो आप उसमें स्पीकर का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें कुछ चीज़ें आपको बताई हुई हैं। तो इसमें ये भी बताया हुआ है कि अगर आप में से कोई भी बच्चा इसको बना रहा है तो वो जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि कौन-कौन बच्चा बना रहा है और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट में क्या लिया है, ठीक है, क्योंकि मुझे बहुत क्यूरियोसिटी होती है जानने की। तो अगर आप सभी बताना चाहते हो तो बता सकते हैं। Consider the following prompt to guide your design process. आप जो हैं आपको ये कुछ प्रॉम्प्ट आपको दिए हुए हैं जो कि आपको याद रखने हैं जब आप अपने मॉडल को जो है डिज़ाइन करोगे, ठीक है।
फर्स्ट दिया हुआ है मटेरियल रिक्वायर्ड, यानी कि कैसा कैसा मटेरियल आपका जो है लगता है उसमें, वो चीज़ आपको याद रखनी है, वो चीज़ आप डिस्क्रिप्शन भी लिखें। डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है कि शॉर्टली आपको चीज़ें बतानी है कि आपने किस किस तरीके से इसको बनाया और उसमें मतलब क्या क्या चीज़ें यूज़ की। तो मटेरियल रिक्वायर्ड में वही चीज़ें आ जाएंगी। सेकेंड है इलेक्ट्रोमैकेनिकल कॉन्सेप्ट, आपको इलेक्ट्रोमैकेनिकल कॉन्सेप्ट के बारे में पता होना चाहिए, वो भी नोट डाउन करना है। नाउ नेक्स्ट है कॉस्ट इफेक्टिव डिज़ाइन, कि आपका जो डिज़ाइन हो वो कॉस्ट इफेक्टिव हो, वो जो है ज़्यादा खर्चीला ना हो, ठीक है, इतना ना हो कि भाई आपने उस पर पाँच छः हज़ार खर्च कर दिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट उन्होंने बताया सस्टेनेबिलिटी, उसकी सस्टेनेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए और उसकी ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी होनी चाहिए, यानी कि इन दोनों का मतलब ही सेम ही निकल कर आता है कि वो इफ़ेक्टिव होना चाहिए और इफ़ेक्टिव ऐसा ना हो कि वो दो दिन चले और फिर ख़राब हो जाए या दो मिनट चले और फिर ख़राब हो जाए। कम से कम ऐसा हो कि कम से कम वो दो से तीन महीने तो एटलीस्ट चले, क्योंकि आप वेस्ट मटेरियल से बना रहे हो तो मैं ये नहीं बोल सकती कि दो से चार साल तक चले, है ना, बट दो से तीन महीने चले तो इतना आप बना लेना कि आपके इंटरव्यू के टाइम पे वो टूट ना जाए, ठीक है, मतलब मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। उसके बाद इसमें कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं SOSE की आप सभी से, वो दिया हुआ है। इन्होंने बताया कि आपका थ्री डायमेंशनल जो है ये मॉडल होना चाहिए, innovative musical instrument created by the student using different materials, electronic sensors. आप जो इसमें बहुत सारे मटेरियल्स का यूज़ कर सकते हो जो यहाँ पे दिए हुए हैं, लिखे हुए हैं, ठीक है, इनको मैं रीड नहीं कर रही। एंड ये ऑल्सो आपके घर पे अवेलेबल होते हैं और स्टूडेंट को असेस किया जाएगा उनके क्रिएटिव माइंड को कि वो किस तरीके के मटेरियल को यूज़ करके क्या प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। The musical instrument prototype should not be of a size that can not be carried by you to the centre. और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इतना भी बड़ा नहीं होना चाहिए कि आप उसे ईजिली जो है अपने सेंटर तक लेकर ना जा पाएँ, मतलब कि आपको अपने सेंटर पर लेकर जाना है उसे तो ईजी टू कैरी होना चाहिए कि अगर हम उसे कहीं यूज़ करें तो हम आसानी से मेट्रो से या बस से या कार से उसे ले जा सकें, ठीक है। और फिर इन्होंने बोला है कि आपको जो है दो सौ पचास, टू फिफ्टी वर्ड्स में आपको जो है थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है अपने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में, जो कि आप आसानी से कर सकते हो अगर आप इसे खुद से बना रहे हो तो, है ना। तो खुद से ही बनाना है। आप किसी सिबलिंग की, अपने बड़े बहन भाई की या अपने फ्रेंड्स की या अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हो, बट ये नहीं करना कि आप ये कह दो कि भाई मेरे पेरेंट्स ही बनाएंगे, मैं तो नहीं बना रहा, ऐसी चीज़ नहीं है। क्योंकि अगर आप नहीं बनाओगे तो कहीं ना कहीं SOSE वालों को पता चल जाएगा, वो बातों से पता चल जाता है और उनके पास बहुत सारे तर-, तरीके होते हैं निकलवाने के, निकलवा लेंगे। और ना ही कोई बच्चा बाहर से ख़रीद के देगा, ठीक है। खुद से बनाना है क्योंकि अभी थोड़ी सी मेहनत कर लोगे तो उस मेहनत का फल आपको बहुत अच्छा मिलेगा। इन्होंने ये भी बोला है कि आपको 250 वर्ड्स में उसको डिस्क्राइब करना है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को। तो 250 वर्ड्स का मतलब होता है 25 टू 30 लाइन्स का, ठीक है। इतने वर्ड्स में या फिर आप एक पेज में कर सकते हो आराम से, एक से ज़्यादा मेरे ख्याल से नहीं होगा, एक से डेढ़ पेज हो जाएगा क्योंकि 25 लाइन आप देख ही लेना कितनी होती है, गिन लेना, इतना ही चलता है, 25 से 30 कर देना, ज़्यादा मत करना, ठीक है।
उसके बाद सेकंड प्रॉम्प्ट पर आते हैं। सेकंड प्रॉम्प्ट अगेन एक पेसियो कोड एंड फ्लो चार्ट दिया हुआ है, विच इज़ मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ सेट बी वाले में। तो अगर किसी ने सेट बी वाले को देखा होगा तो उसको पता होगा। देखो ये जो है आपको इसमें एक प्रोग्रामिंग कोड दिया रहेगा, आपको उसको लिखना है इंग्लिश में, ठीक है। उसके कुछ आपको पासवर्ड्स दिए हुए हैं, correct password and wrong password, वो भी आपको दिए हुए हैं। तो ये जो है मैं सही बताऊं तो मेरे को इतना खुद से भी कंफर्म नहीं है इस प्रॉम्प्ट के बारे में, तो मैं इतना डिटेल में नहीं बता सकती हूँ। फ्लो चार्ट का मतलब सिंपली ये होता है कि जैसे ये लिख दिया मैंने, फिर उसके बाद इसका एक टाइप है मैंने ऐसे लिख दिया, उसके बाद इसका एक और टाइप है वो मैंने ऐसे लिख दिया, फिर इसका भी एक टाइप है तो वो मैंने ऐसे लिख दिया। इस तरीके से फ्लो चार्ट होता है, मतलब अपने पूरे आ, पूरे टॉपिक को एक हम शॉर्ट समरी में, एक शॉर्ट माइंड मैप में समझा रहे हैं, उसको हम फ्लो चार्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो है इसका यूज़ किस किस तरीके से आप करोगे, पासवर्ड मेकिंग के लिए मोस्टली किया जाता है, तो वो यहाँ पे आपको दिया हुआ है और आपको करेक्ट पासवर्ड्स भी यहाँ पे बताए हुए हैं। आई थिंक नहीं, आपको करेक्ट पासवर्ड्स नहीं बताए हुए हैं, वो सेट बी वालों को बताए हुए हैं। तो इसको प्लीज़ अगर कोई बना रहा है तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि पूरी नॉलेज हो तो ही बनाना। एंड सेकंड थिंग, आप जो है अपने गूगल का बहुत इस्तेमाल करो, चाहे आप यूट्यूब का इस्तेमाल करो, चाहे आप किसी फॉरेन कंट्री के पर्सन की वीडियो देख रहे हो, नो प्रॉब्लम, बट ऐसी देखो जिसके पास इसकी पूरी नॉलेज हो। मैं बिल्कुल सही गाइड करूँगी, मैं यहाँ पे ये नहीं कहूँगी कि खाली मेरी ही देखो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, जहाँ से आपको क्लियर होता है, लेकिन ये देखना कि जिसके पास नॉलेज है उसी की देखो, ठीक है, अगर बना रहे हो तो, नहीं बना रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थर्ड आपका प्रॉम्प्ट है क्रिएट एन इन्वेस्टमेंट प्लान। ये वाला प्रॉम्प्ट काफ़ी मज़ेदार है और काफ़ी इजी भी है। कैसा है ये देखो, फर्स्ट वाला प्रॉम्प्ट भी काफ़ी मज़ेदार और इजी भी था अगर किसी को बनाना आता है तो, ठीक। तो इन इन्वेस्टमेंट प्लान की अगर मैं बात करूं तो इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि अगर मुझे फ्यूचर में कुछ करना है तो मैं उसके लिए अभी से कुछ इन्वेस्ट करूं। मान लो अगर मुझे फ्यूचर में एक कार खरीदनी है, सपोज़ करो मुझे फ्यूचर में एक कार खरीदनी है, कार आती है दस लाख की, ठीक है, कार आती है तकरीबन आपकी टेन लैक्स की। मेरे पास जो है उसका थर्टी परसेंट पैसा अभी है, उस मेरे पास उसका थर्टी परसेंट पैसा अभी है, बाकी का पैसा मुझे जोड़ना है। तो मैं किस तरीके से उस पैसे को जोड़ूं कि मैं फ्यूचर में टेन लैक्स जो है जोड़कर अपनी एक प्यारी सी कार खरीद लूँ। तो इसी को बोलते हैं इन्वेस्टमेंट प्लान, ठीक है। ये इसमें बोला हुआ है आपको कि आपको एक एजुकेशनल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट ड्रॉ करना है, डिज़ाइन करना है, जिसमें कि आप कोई भी एक हायर डिग्री ले रहे हो कॉलेज या यूनिवर्सिटी से, वो आपकी चॉइस की होगी, ठीक है। और इसमें आपको सब कुछ कॉस्ट वगैरह सब कुछ जो है कैलकुलेट करके बताना है कि अगर आपके पास आपके हायर डिग्री के जो फीस है उसका थर्टी परसेंट पैसा अभी फ़िलहाल है तो टोटल फीस के अमाउंट के लिए कितना आपको यूटिलाइज़ करना पड़ेगा, क्या क्या आपको इसमें खर्चा करना पड़ेगा, सब कुछ आपको इसमें जोड़ना है, ठीक है। ये चीज़ याद रखना इन्वेस्टमेंट को लेकर, ठीक। और इसमें लोन्स अगर ले रहे हो तो वो किस तरीके से कवर करोगे, तो इसके लिए आप कुछ पार्ट टाइम जॉब कर सकते हो, तो ये सब आप दिखा सकते हो, वो आपका पूरा एक प्लान होगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। ये जो है आप किसी ए ए फोर शीट पर ड्रॉ कर सकते हो, मतलब बना सकते हो, एक्सेल पर कर सकते हो, गूगल शीट का यूज़ कर सकते हो, ठीक। बाकी बहुत सारी चीज़ों का यूज़ कर सकते हो। आपको इसमें जो स्टेप्स इंक्लूड करने हैं वो है इवेल्युएटिंग द फीस, की फ़ीस को इवेल्युएट करना, इनकम यूटिलाइजेशन, इनकम की यूटिलाइजेशन की कहाँ कहाँ आपने इनकम को यूटिलाइज़ किया है, इन्वेस्ट कहाँ किया है, लोन स्ट्रेटजीज क्या है आपकी, ठीक है। वो सब कुछ आपको अच्छे से विजुअल्स के साथ क्या करना है, क्लियर एक्सप्लेनेशन देनी है। विजुअल्स जहाँ पर भी लिखा आता है इसका मतलब होता है आपकी पिक्चर्स, तो आपको पिक्चर्स का भी यूज़ करना है। पिक्चर्स से आपका जो प्रोजेक्ट है वो इफ़ेक्टिव और अट्रैक्टिव लगता है, ठीक। इसका ज़रूर यूज़ करेंगे सब बच्चे। उसके बाद और अमाउंट जो है प्लीज़ रियलिस्टिक होना चाहिए, कोई भी बच्चा एक करोड़ ना ले ले, क्योंकि भाई एक करोड़ की क्या ही डिग्री खरीदोगे, है ना। अगर कोई डॉक्टर वगैरह के लिए कर रहा है तो वो ले सकता है, बट अगर कोई सिंपल ग्रेजुएशन के लिए कर रहा है या कोई डिप्लोमा के लिए कर रहा है तो वो एक करोड़ मत लेना, एक लाख तक, एक लाख से आप पाँच से दस लाख तक ले सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। तो ये चीज़ याद रखना, ठीक। उसके अकॉर्डिंग सब कुछ अच्छे से कैलकुलेट करना और कैलकुलेशन के लिए अपने कैलकुलेटर का यूज़ कर लेना, ठीक। तो एक्सपेक्टेशंस वगैरह सभी आ गई इसमें। फोर्थ आपका प्रॉम्प्ट आता है क्रिएट अ प्रोटोटाइप और working model poster for a monitoring and alert system. यहाँ पे आपको एक वर्किंग मॉडल करना है। वर्किंग मॉडल का मतलब होता है चलता फिरता मॉडल, यानी कि वो भाग नहीं रहा है, ज़रूरी नहीं है कि वो चले फिरे, बट एक तरीके से मैं बोल सकती हूँ कि अगर मुझे वाटर साइकिल दिखाना है, मैं सपोज करने के लिए बोल रही हूँ, अगर मुझे वाटर साइकिल दिखाना है तो उसमें से दिखना चाहिए कि पानी गिरा तो फिर वो भाप में बदल गया, उसको बोला जाता है वर्किंग मॉडल, ठीक। तो वो वर्किंग मॉडल या फिर आपको कोई स्लैश भी दिया हुआ है या फिर आपको कोई पोस्टर बनाना है मॉनिटरिंग करते हुए अलर्ट सिस्टम को। जान लेते हैं क्या है टास्क हमारे को दिया हुआ है। In the Himalayan regions fluids from melting glaciers known as glacial lake outburst floods, जिसको गोल्स कहा जाता है, हैपन ऑफन। आप सभी को पता है जो भी हिमालय वगैरह के साइड के होते हैं वहाँ पे बाढ़ आने के बहुत चांसेस होते हैं, क्योंकि वहाँ पे ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं, है ना।
तो इस वजह से to better predict and warn about these floods and effective monitoring and alarm system is necessary. तो इन सब के लिए एक अलार्म सिस्टम और मॉनिटरिंग की बहुत ज़रूरत है। अगर ऐसा कुछ होता है तो पहले से पता चल जाना चाहिए। जैसे कि आपने देखा होगा पब्लिक प्लेस पर जो है फायर के लिए अलार्म लगे रहते हैं, अगर आग लगती है तो वो अलार्म बजने लग जाता है, है ना। तो इसी तरीके से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप भी कुछ ऐसा अलार्म सिस्टम सिस्टम बनाएँ जो कि अगर फ्लूइड आ रहा है, बाढ़ आ रही है या फिर उसके आने के चांसेस हैं तो वो बजने शुरू हो जाए, ठीक है। वो मॉनिटर, वो पहले से ही मॉनिटरिंग कर ले। मॉनिटरिंग का मतलब होता है कि पहले से ही उस चीज़ की देख परख कर लेनी हो, ठीक इस तरीके से। तो ये चीज़ बताई हुई है। या फिर इन्होंने एक और चीज़ बोला है, purpose and innovative innovative and reliable monitoring solution that should incorporate early warning system और real time monitoring and alert system that support timely decision making to address the risk of the glacier floods. Use your creative and technical skills to design a prototype और वर्किंग मॉडल पोस्टर। तो इसमें जो है ज़रूरी नहीं है कि आप वर्किंग मॉडल का यूज़ करो, you can also use a poster. आपको स्लैश दिया हुआ है तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। अब बच्चे जो ये सोच रहे होंगे कि क्या हम वर्किंग मॉडल यूज़ करेंगे तो हमें प्लस पॉइंट मिलेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर पोस्टर भी करोगे तो भी आपको उतना ही पॉइंट्स मिलेंगे, वर्किंग मॉडल करोगे तो भी उतने पॉइंट्स मिलेंगे। बस आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए, ये चीज़ याद रखना। और आपने जो भी कुछ बनाया है प्रोजेक्ट वो इफेक्टिव होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें ये बताया है कि जो है अर्ली वार्निंग देने का सिस्टम आप एक अच्छा सा बनाओ जो कि अलर्ट सिस्टम जारी करे और बताए कि किस जगह पर ग्लेशियर फ्लूइड्स हो रहे हैं, यानी कि किस जगह पर जो ग्लेशियर पिघल कर बाढ़ आने की स्थिति आ रही है। तो उसके लिए पोस्टर भी बना सकते हो and you can also make a working model. Now the next prompt, नहीं नेक्स्ट नहीं है, अभी एक्सपेक्टेड आउटकम्स के बारे में बात की जाए तो स्टूडेंट्स कैन मेक चार्ट्स। आप चार्ट्स बना सकते हो, ड्राइंग्स बना सकते हो, राइट अप कर सकते हो, पोस्टर्स यूजिंग रोबोटिक सॉल्यूशंस। आप कोई पोस्टर्स बना सकते हो जिसमें कि आप रोबोटिक सॉल्यूशन यानी कि मोबाइल रोबोट का इस्तेमाल कर रहे हो। और इसमें और भी दिया है, students can make a model of robot which can help in such disaster situations, यानी कि आप एक वर्किंग मॉडल रोबोट का भी रोबोट भी बना सकते हो जो कि इन डिजास्टर्स के टाइम पर क्या दे, इन जो डिजास्टर्स हो रहे हैं, जो भी ऐसी आपदाएं आती है उस सिचुएशन में हमारी हेल्प करे। तो देखो इस पे अगर कोई बच्चा रोबोट बनाना चाहता है तो अगर उसे पूरे अच्छे तरीके से बनाना है तो भी ही बनाना, वरना आप ऊपर वाला भी ले सकते हो। तो इसमें मैं पहले ही बता चुकी हूँ कोई भी प्लस पॉइंट नहीं मिलेगा आपको रोबोट बनाने का। कभी सोच रहे हो कि हमें एक्स्ट्रा मार्क्स मिले तो ये स्मार्टनेस मत दिखाना। Now next prompt is five and fifth में बोला हुआ है design a poster for a local craft fair related to artisanal handicrafts. Okay, यहाँ पे बोला हुआ है कि आपको एक पोस्टर बनाना है जो कि लोकल क्राफ्ट फेयर का, यानी कि जहाँ पर क्राफ्टेड जो चीज़ें होती हैं उसका जो मेला लगता है, फेयर का मतलब मेला होता है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड आपको बनाना है जो कि हैंडमेड ही होने चाहिए सारे क्राफ्ट्स। यानी कि मैं इसमें आपको एक बहुत अच्छा सा एग्जांपल देती हूँ। कोई दिल्ली हाट की अगर मार्केट में गया हो तो उसको पता होगा कि वहाँ पर सारे जो मटेरियल होता है वो इंडिया के बहुत सारे अलग-अलग स्टेट से आया हुआ होता है। कोई कश्मीर, कोई पंजाब, कोई तमिलनाडु, कोई चेन्नई, कोई आसाम, कोई गुजरात, ठीक है, बहुत सारे अलग-अलग स्टेट से आया होता है। लेकिन वो सब जो है हैंडमेड होता है, वो आ, कुछ भी मतलब ऐसा नहीं कि मशीन्स के थ्रू बनाया हुआ हो, वो सब हैंडमेड होता है। आप उनका कोई इयररिंग भी उठा के देखोगे ना, बहुत छोटा सा इयररिंग, वो भी आपको 500 से कम का तो नहीं मिलेगा। और कोई बड़ा इयररिंग है या बड़ा नेकलेस का सेट है तो ऐसा भी होता है कि वो जो है 5 से बीस हज़ार तक के बीच के भी होते हैं, बिकॉज उसमें मेहनत लगी, क्योंकि वो हाथ से बनाया हुआ है। मशीन का वर्क और हाथ के वर्क में अंतर होता है, ठीक। तो यही चीज़ आपको यहाँ पे डिज़ाइन करने के लिए बोला हुआ है, एक पोस्टर जो कि इससे रिलेटेड हो। Design a poster for a local craft fair that celebrates and promotes artisanal handicraft products of India. Your poster should include events details. Okay, आपको यहाँ पे सिंपली एक पोस्टर निकालना है कि भाई इस जगह पे जो है ये फेयर लगेगा, ठीक है, उसको प्रमोट करना है। जो हैंडीक्राफ्ट है, हैंडीक्राफ्ट जो चीज़ें हैं उसको प्रमोट करना है और इंडिया के प्रोडक्ट्स को भी प्रमोट करना है। तो आपको इवेंट की डिटेल्स देनी होंगी कि इवेंट कहाँ पर हो रहा है, उसकी वेन्यू क्या है, उसका टाइमिंग क्या है, और कुछ ऐसी टैगलाइन आप यूज़ कर, मतलब एक तरीके से जैसे एडवर्टीज़मेंट होता है, एडवर्टीज़मेंट होता है ना, टीवीज़ में आते हैं ना एडवर्टीज़मेंट्स बहुत सारे कि डर के आगे जीत है, माउंटेन ड्यू है ना, और भी दो तीन ऐसे होते हैं, और पता नहीं ग्लोरी है तो फ्लोरी, कुछ इस तरीके से मतलब होता है। तो बहुत सारे ऐसे होते हैं जो टैगलाइंस होती हैं उनकी, जिंगल लाइंस भी बोलते हैं, ठीक है, वो होती हैं। तो वो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन इंक्लूड कर सकते हो, और अदर सपोर्टिंग विजुअल्स। आप कुछ विजुअल्स भी देखो, जो भी बच्चा प्रोजेक्ट बना रहा हो प्लीज़ विजुअल्स का भी यूज़ करे, पिक्चर्स का भी यूज़ करे, उससे पिक्चर इफेक्टिव लगेगी। आप इसको ए थ्री शीट पर बना सकते हो, इन्होंने बताया सिंपल, ठीक है। इसमें आपके जो असेस किया जाएगा आपको, क्रिएटिविटी आपकी कितनी है, आप फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन कितनी देते हो, ठीक है, आपका बैलेंस कितना है एलिमेंट्स को लेकर, और किस तरीके से एलिमेंट्स को आप जो है अरेंज करते हो और किस तरीके से उनकी इंपॉर्टेंस को बताते हो। नाउ द लास्ट आपका जो प्रॉम्प्ट है, प्रॉम्प्ट नंबर सिक्स क्या बोल रहा है, design a futuristic utensil. Okay, so ये जो है लाइव में भी बड़ा पूछा गया था, इसके तो बड़े चर्चे हो रहे थे, मैं बता देती हूँ। देखो फ्यूचर में कोई ऐसा यूटेंसिल, यूटेंसिल का मतलब क्या है, सिंपल, फ्यूचर में कोई ऐसा बर्तन जो है वो आए जो कि कुछ हेल्प मतलब हेल्पफुल हो और अच्छा कारगर साबित हो, तो वो जो है आपको बनाना पड़ेगा, ठीक, और उसको डिस्क्राइब भी करना पड़ेगा कितने में? एक डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में, ठीक है। तो मतलब कि पंद्रह से बीस लाइनों में उसको डिस्क्राइब करना पड़ेगा अगर आप इस प्रॉम्प्ट को यूज़ करते हैं तो। तो बात करते हैं कि आपको कौन सा यूटेंसिल बनाना है, किस लोगों के लिए बनाना है। तो तीन लोग दिए हुए हैं, a senior citizen, a working professional, a gamer. देखो यूटेंसिल का मतलब है कोई ऐसा बर्तन जो कि काफ़ी अच्छा हो और हमारे जो नॉर्मल बर्तन है, कटोरी, गिलास, थाली, चम्मच, इन सबसे हटकर हो, ठीक। जैसे कि जो सीनियर सिटीजन्स है उनके लिए कुछ इस टाइप का बर्तन हो सकता है कि मतलब उनको जो है उसे होल्ड ना करना पड़े ज़्यादा देर तक, क्योंकि आ, उनके अंदर इतनी ताकत नहीं होती है। देखो अगर किसी की एज जो है एटी टू नाइन्टी हो गई है तो उसके अंदर इतनी ताकत नहीं होगी कि वो उस बर्तन को होल्ड कर पाए। या फिर बीमारी की हालत अगर किसी की, सीनियर सिटीजन्स में बीमारियां भी होती हैं, है ना, तो उस टाइम पे कुछ ऐसी चीज़ें आप यूज़ करो इन यूटेंसिल्स में, वो आप अपना दिमाग लगाओगे कि आ, उनके लिए वो बेनिफिशियल साबित हो और आपके नॉर्मल जो यूटेंसिल्स होते हैं उनसे हट करो। एक गेमर के लिए कि जो भाई गेम खेलता है उसके लिए कैसा होना चाहिए और एक प्रोफेशनल जो है उसके लिए कैसा होना चाहिए। ना वो इन्होंने कुछ एक्सपेक्ट किया आप सबसे कि आप जो है स्केच भी ड्रॉ करेंगे, डिज़ाइन करेंगे, including different types of views. Okay, इसमें सिंपली आपको जो है मॉडल नहीं तैयार करना है, इसमें आपको सिंपली स्केच बनाना है या फिर हम कह सकते हैं कि आपको इसमें ड्रॉ करना है, ठीक है, ड्रॉ करना है आपको इसमें, ठीक। चाहे तो आप इसको डिज़ाइन कर सकते हो, चाहे आप इसको ड्रॉ कर सकते हो, और ड्रॉ कर सकते हो तो साथ में आपको पिक्चर्स हर व्यू की दिखानी होगी कि बर्तन हर एक एंगल से कैसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें और ये सब आप यूज़ कर सकते हो अपने घर के मटेरियल को लेकर, ठीक। और इसमें आपकी क्रिएटिविटी को चेक किया जाएगा, आपके प्रोडक्ट ने कितना मतलब कैसा मटेरियल यूज़ करके क्या प्रोडक्ट आपने बनाया है, और टू फिफ्टी वर्ड्स में आपको उसको डिस्क्राइब करना है। वही लगा लो पच्चीस लाइन तक कर देना, बीस से पच्चीस लाइन कर देना, चलो बीस से पच्चीस लाइन कर देना अगर कोई इसको लेता है तो। इसमें आपको चाहे तो आप कोई सिंपल यूटेंसिल ही दिखा सकते हो इनमें से किसी भी टाइप का, या फिर आप दिखा सकते हो इसका स्केच, इसका पूरा व्यू हर तरीके से, और इसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्राइब कर सकते हो। तो आज की वीडियो कैसी लगी जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। मेरा गला सूख चुका है, पता नहीं क्यों सूख रहा है, पर सूख ही रहा है, खैर क्या कर सकते हैं। तो आप सभी लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स में। मुझे नींद भी बहुत आ रही है, अब मैं चली सोने। मेरे ख्याल से आप सभी इस वीडियो को सुबह देखेंगे तो बहुत से बच्चे ह्यूमैनिटीज़ का एग्ज़ाम देख के आ चुके होंगे और उनका हाई एंड का भी एग्ज़ाम होगा, है ना। तो प्रिपेयर करो अपना और अच्छे से इसको बना लो। अभी थोड़ा सा टाइम है आप सभी के पास। मेरे ख्याल से मेरी इस वीडियो की वजह से आपको थोड़ी ही सही बट हेल्प मिली होगी। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि वीडियो कैसी लगी, और हमारी इंस्टाग्राम की आईडी yoneek classes के नाम से, तो इसको भी भाई फॉलो कर लो जाकर। और साथ ही आप सभी SOSE yoneekians हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ पे भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती हैं। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए Telegram group को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you so much for watching this video, stay tuned. Yoneek classes का नारा है, SOSE हमारा, इसे कमेंट बॉक्स में भर दो।